हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम four wire ceiling fan testing multimeter से किस तरह की जाती है, आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं। हमारे पास कोई 4 वायर ceiling fan है और हम चेक करना चाहते हैं हमारा जो ceiling fan है वो ओके है या डिफेक्टिव है, तो इसकी टेस्टिंग multimeter से किस तरह की जाएगी आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं। जैसा कि हम जानते हैं जो भी हमारे पास सिंगल फेज मोटर या ceiling fan होता है उसमें हमारे पास दो winding होती है। बेसिकली एक winding होती है Starting winding और एक winding होती है Running winding. बेसिकली जो अंदर की winding होती है ये हमारी Starting winding होती है और जो बाहर की winding होती है वो हमारे पास Running winding होती है। तो जो 4 वायर ceiling fan में हमारे पास जो चार तार आते हैं वो क्या होता है, Starting winding का एक Starting टर्मिनल होता है और एक एंडिंग टर्मिनल होता है। तो इस तरह में दो वायर Starting के मिलते हैं और दो वायर Running के मिलते हैं। नॉर्मली 90% केसेस में जो रेड वाला तार होता है या लाल वाला या ग्रीन वाला तार बेसिकली होता है, कोई ग्रीन यूज करता है कोई लाल या रेड यूज करता है, तो ये आपका बेसिकली Running winding होता है। जो ब्लू वाला या कोई ब्लैक यूज करता है तो वो आपका Starting winding होता है। तो आपको चेक करना है कि आपका ceiling fan ओके है या नहीं, तो multimeter से किस तरह check kiya जाएगा हम सीख लेते हैं। Multimeter से चेक करने के लिए आपको जो multimeter है उसे आपको सबसे पहले तो ओहम रेंज में सेट करना होगा। तो हम यहाँ पे ओहम रेंज में, चूंकि हमारा रेजिस्टेंस 200 से ज्यादा आने वाला है इसलिए हमने यहाँ पे 2K पे पहले सेट किया है। अब हमें क्या करना है, इसमें हमें तीन टेस्ट परफॉर्म करना है। सबसे पहले तो हमें यह चेक करना होगा कि जो हमारा ceiling fan है उसकी winding कहीं ब्रेक तो नहीं है। तो ब्रेक चेक करने के लिए हम क्या कहीं से ओपन तो नहीं है, तो हमें क्या करना है, जो हमारे दो तार है इन दो तार में आपस में हमें रेजिस्टेंस मेजर करना है। कुछ ना कुछ इसका रेजिस्टेंस आया, देखिए कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस आया, that means यह क्या है, बीच में से ब्रेक नहीं है, that means ये ओपन नहीं है। इसी तरह इस winding को भी देख लेते हैं, देखिए इसमें भी कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस आना चाहिए। यदि कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस आता है तो हमारी यह winding बीच में से ब्रेक नहीं है, हम समझेंगे। चलिए हम पहले इसे अच्छे से चेक कर लेते हैं। देखिए इसका भी कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस आया, that means यह winding में बीच में से ब्रेक नहीं है। नॉर्मली जब आप इस तरह से चेक करें तो आपका हाथ multimeter के प्रॉब से टच नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपकी जो बॉडी का रेजिस्टेंस होता है वह भी आ सकता है। बट हमारे multimeter की प्रॉब छोटी है इसलिए हम यहाँ पे इस तरह से टच कर रहे हैं। देखिए ये winding भी ब्रेक नहीं है, यह winding भी ब्रेक नहीं है, that means हमारी दोनों winding ओके है। That means हमारा जो ceiling fan है वह ओपन नहीं हुआ है। अब हम इसमें शॉर्टिंग चेक करना होगी, कहीं winding शॉर्ट तो नहीं हो गई है। तो शॉर्टिंग चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, देखिए हमने दोनों winding में चेक कर लिया। अब शॉर्टिंग कब होगी, जब Starting winding और Running winding आपस में मिल जाएगी। तो यहाँ पे कोई रेजिस्टेंस नहीं आना चाहिए। यदि Starting के साथ Running का रेजिस्टेंस आता है तो उस कंडीशन में माना जाएगा आपका ceiling fan की winding शॉर्ट हो गई है Running और Starting. पर देखिए हमारा Running और Starting के बीच में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं आ रहा है। यदि Running और Starting के बीच में कोई रेजिस्टेंस आता तो हम समझते हैं हमारा ceiling fan short हो गया है, बट ये शॉर्ट नहीं हुआ है। That means हमारी winding ना तो ओपन है ना शॉर्ट है। बस अब एक ही टेस्ट बचता है जो कि होता है ग्राउंड टेस्ट। अब हम ग्राउंड टेस्ट या जिसे हम बॉडी तो नहीं हुआ है हमारा Fan ये चेक करना है, तो हमें क्या करना है, जो चारों हमारे टर्मिनल्स या चारों तार आए हैं उन्हें हमें सीलिंग एक, एक तार हमारे तार पे लगाना है और एक multimeter की प्रोब हमें ceiling fan की बॉडी पर कहीं भी टच करना है। देखिए हम बॉडी पे बेयरिंग पे चेक कर लेते हैं या इसके स्टेटर पे चेक कर सकते हैं, तो हम यहाँ पे बेयरिंग पे चेक कर लेते हैं। कहीं भी कोई कंटिन्यूटी नहीं मिलना चाहिए। यदि यहाँ से कोई कंटिन्यूटी आपकी मिलती है that mean ceiling fan की बॉडी से और मोटर के टर्मिनल आपके जो है Fan के टर्मिनल से यदि यहाँ पे कोई कंटिन्यूटी मिलती है तो आपका जो ceiling fan होगा वो बॉडी हो चुका है। बट हमने देखा कि चारों प्रोब से कहीं भी कोई कंटिन्यूटी नहीं मिल रही है, तो यहाँ पे हमारा ceiling fan बॉडी भी नहीं है। That means ये हमारा ceiling fan ओके है, ना ही ये ओपन है ना शॉर्ट है ना ग्राउंड है। तो इस तरह आप चेक कर सकते हैं कि आपका ceiling fan ओके है या नहीं। सबसे पहले आप पहले चेक कीजिए ओपन तो नहीं है, हर एक winding का रेजिस्टेंस लीजिए, उसके बाद शॉर्ट तो नहीं है, स्टार्ट और Running आपस में शॉर्ट तो नहीं हो गई है। फिर आप ग्राउंड टेस्ट कीजिए, कहीं आपकी winding ग्राउंड तो नहीं हो गई है। यदि तीनों टेस्ट सक्सेसफुल होते हैं तो आपका जो ceiling fan है वह ओके है। सो I hope आपको समझ में आया हो किस तरह ceiling fan की टेस्टिंग की जाती है। इसके बाद हम एक वीडियो बनाएंगे जिसमें हम इस ceiling fan की टेस्टिंग बेसिकली आपके पास यदि सीरीज लैंप है तो सीरीज लैंप से किस तरह की जाएगी इसके ऊपर भी हम एक वीडियो बनाने वाले हैं। सो आज के लिए इतना ही। Thanks friends.